हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाला हूँ जिससे आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। दोस्तों आज आप अगर पूरा वीडियो देखेंगे तो आप ऑफकोर्स ड्रीम इलेवन में ग्रैंड लीग जीतने में कामयाब होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि मैं आज आपको इस वीडियो में छः छः विनिंग कॉम्बिनेशन दिखाने वाला हूँ ड्रीम इलेवन के, जिससे आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, जिससे आप स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या क्या है आज के वीडियो में। सबसे पहले हम LKN VS CSK के बीच के मैच की बात कर रहे हैं। इसमें मैच की डिटेल्स रहेगी, इसमें पिच रिपोर्ट रहेगा, दोनों टीमों के प्रोबेबल इलेवन रहेगी, कुछ चेंजेस रहेंगे या नहीं रहेंगे वो भी देखेंगे। और उसके बाद में कुछ प्लेयरों के हॉट पिक्स आपको दिखाऊंगा, मतलब इनके नाम ही बताने वाला हूँ, लेकिन जो आपके लिए लेना ज़रूरी रहेंगे ऐसे प्लेयरों के वो नाम रहेंगे। इसके बाद आखिर में आपको मैं छः ड्रीम इलेवन के विनिंग कॉम्बिनेशन दिखाने वाला हूँ, जिससे आपको आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस भी ज़रूर ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल 2022 की मैच है दोस्तों, और ये मैच नंबर सेवन है। मैच है Lucknow Super Giants versus Chennai Super Kings के बीच, यानी LKN VS CSK के बीच है। और ये मैच डेट और टाइमिंग अगर देख लेते हैं तो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च यानी कल शाम को साढ़े सात बजे होने वाला है। वेन्यू की अगर बात करें तो वेन्यू है ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई का। जी हाँ दोस्तों, मुंबई का ये मैच, मुंबई का ये स्टेडियम रहने वाला है। अब बात करते हैं मैच के सबसे इंपॉर्टेंट हिस्से की, जो रहता है pitch report. It is a good batting surface. Bowlers may have some help in the initial overs. Overall, batter will be able to play shots freely. The wickets is expected to get better for batting as the game goes on. Thus, thus bowling first is the way to go they this this venue. यानी दोस्तों यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बैट्समैन के लिए ही मदद मिलने वाली है। बैट्समैन अपने शॉट्स खुल के खेल सकते हैं, उनको उसकी प्राइस भी अच्छे से मिलने वाली है दोस्तों। और साथ ही साथ हो सकता है थोड़ी बहुत शुरुआत में पेसर्स को यहाँ पे मदद मिले, इसके अलावा किसी कुछ भी नहीं है गेंदबाजों के लिए यहाँ पे। अगर बैटिंग फर्स्ट करेंगे तो एक जीतने का चांसेस थोड़ा कम रहेगा, लेकिन गेंदबाजी अगर फर्स्ट करते हैं तो जीतने के चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे भी ड्यू का इफेक्ट हो सकता है, तो इसीलिए चेस करना काफ़ी सिंपल जा सकता है। अगर बात करते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की, तो सबसे पहले लखनऊ सुपर जायंट्स यानी LKN की प्रोबेबल इलेवन की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे तो कुछ चेंजेस नज़र नहीं आ रहे हैं। ऑफकोर्स वही टीम रहेगी, K L Rahul, Quinton de Kock, Evin Lewis, Manish Pandey, Deepak Hooda, Krunal Pandya, Mohsin Khan, Ayush Badoni, D Chameera, Ravi Bosch Bishnoi, Avesh Khan. तो यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त इनका कॉम्बिनेशन है, जिनको मुझे नहीं लगता ये इस मैच में हाथ लगाएंगे। अगर बात करें चेन्नई सुपर किंग्स की, तो चेन्नई सुपर किंग्स में ऑफकोर्स एक चेंज हमें देखने को मिल सकता है। वो उनकी प्रोबेबल इलेवन, प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरह से रह सकती है। Ravindra Jadeja, Ruturaj Gaikwad, Devon Conway, Robin Uthappa, Ambati Rayudu, Shivam Dube, M S Dhoni, Dwayne Bravo, Moeen Ali, Adam Milne, Tushar Deshpande. तो यहाँ पे एक चेंज जैसे कि मैंने कहा हो सकता है, मोइन अली इन हो सकते हैं क्योंकि वो जुड़ चुके हैं चेन्नई के कैंपियन से। मोइन अली आ सकते हैं मिचेल सेंटनर की जगह पे। जी हाँ दोस्तों, मिचेल सेंटनर को पहले मैच में मौका मिला था, लेकिन हो सकता है कि कल के मैच में इन्हें मौका ना मिले क्योंकि मोइन अली काफ़ी बेटर है उनसे बैटिंग में भी और गेंदबाजी में। अब मैं कुछ प्लेयरों के नाम आपको दिखाऊंगा जिन्हें मैं हॉट पिक्स मानता हूं, उनको अगर आप लेंगे अपनी टीम में तो आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो सकता है। सबसे पहले है के एल राहुल। पहले मैच में जीरो पर आउट ज़रूर हुए, लेकिन आप सबको पता है किस तरह के बैट्समैन है, उनको लेना ज़रूरी है। क्विंटन डिकॉक, जी हाँ दोस्तों, ये भी काफ़ी खतरनाक बैट्समैन है और कीपिंग भी कर लेते हैं। एम एस धोनी पहली मैच में ज़बरदस्त फिफ्टी बनाई थी अपनी टीम को कि नैया को पार ज़रूर लगाया था, लेकिन हार गए वो बात अलग है। ऋतुराज गायकवाड़, जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त ओपनर है, पहली पिछले सीज़न में काफ़ी ज़बरदस्त रन बनाए थे। अगले जो हॉट पिक्स वो रॉबिन उथप्पा है। रॉबिन उथप्पा ने भी पहले मैच में अच्छे कुछ शॉट्स लगाए थे, ठीक ठाक रन बनाए थे। दीपक हुडा, जी हाँ दोस्तों, मुश्किल समय पर दीपक हुडा और बदोनी, जी हाँ दोस्तों, ए बदोनी ने मुश्किल समय पर आकर अपनी टीम को काफ़ी ज़बरदस्त टोटल बना के दी थी, तो ये दोनों भी हमारे हॉट पिक्स में है। रविंद्र जडेजा ऑफकोर्स रहेंगे, मोइन अली ऑफकोर्स अगर रहते हैं तो वो भी रहेंगे, कृणाल पांड्या रहेंगे, डीजे ब्रावो रहेंगे और डी चमीरा रहेंगे। तो इन सबने इस इन सब में से कुछ ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया और काफ़ी अच्छे कुछ प्लेयर है जिनका परफॉर्मेंस नहीं रहा, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, तो इसीलिए इन सबको मैंने हॉट पिक्स या टॉप पिक्स कह सकते हैं, इसमें मैंने इन सबको रखा है। अब चलते हैं सीधे ड्रीम इलेवन के ऐप पे और हमें छः कॉम्बिनेशन देखने हैं आज कल के इस मैच के, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग तो जीत ही सकते हैं, साथ ही साथ आप स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं या ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो आपको पक्का हो सकती है। सबसे पहले तो मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, ये वो मैच है जिसके बारे में हम अभी बात करेंगे।
तो जैसे कि मैंने हाईलाइट करके आपको दिखा दिया है यहाँ पे कि ये मैच कौन सी है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएट टीम पर क्लिक कीजिएगा। लेकिन मैं जो कह रहा हूँ छः कॉम्बिनेशन वो मैं सारे बना चुका हूँ ऑलरेडी, और my team में आपको my team पर क्लिक करके आपको एक एक करके कॉम्बिनेशन सारे बताता जाऊँगा, किस किस को ले रहा हूँ, किसको नहीं ले रहा हूँ, किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाऊँगा, ये सब भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। तो फिर से चलते हैं my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं सीधे प्रीव्यू करने वाला हूँ दोस्तों। आज कोई एडिट नहीं करने वाला हूँ, सीधे प्रीव्यू करने वाला हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सबसे पहले टीम में ऑफकोर्स मेरे पास दो कीपर है, क्विंटन डिकॉक और के एल राहुल। इन दोनों को मैंने रखा है इस टीम में, इन दोनों के साथ ज़रूर जाऊंगा। उसके बाद बैटिंग में मेरे पास चार ऑप्शन रहने वाले, रॉबिन उथप्पा, मनीष पांडे, दीपक हुडा, ऋतुराज गायकवाड़। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो रविंद्र जडेजा और मोइन अली अगर रहते हैं, इनको प्लेइंग इलेवन में चांस मिलता है तो मोइन अली को ज़रूर लूँगा इस टीम में। अगर बात करें गेंदबाजी के, डीजे ब्रावो है, डी चमीरा है और आवेश खान है। तो इस तरह से पहला कॉम्बिनेशन भी ज़बरदस्त है। ऑफकोर्स आप इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ऑफकोर्स आप इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए लगाइएगा। मेरी छः की छः टीमें एक एक ग्रैंड लीग कम से कम ज़रूर लगाइएगा, इसमें से एक कम से कम आपको अच्छी खासी अर्निंग या करा के दे सकती है या जिता ज़रूर सकती है। तो इसीलिए ये दोनों सभी की सभी टीमें ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो क्विंटन डिकॉक को मैंने कैप्टन बनाया, काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा जताया है कैप्टन के लिए। अगर आप इनको लगाते थे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो। ऋतुराज गायकवाड़ को ऑफकोर्स मैंने वाइस कैप्टन बनाया, इन पर भी काफ़ी कम लोगों का ध्यान गया है क्योंकि पहले मैच में नाकाम रहे थे, तो इसीलिए इनको ज़्यादा लोगों ने कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाया नहीं। तो मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया, जिससे आपको अच्छा खासे फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो कुल मिला के पहला कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़बरदस्त रहा है। हमारे पास अच्छे खासे कीपर है, हमारे पास अच्छे खासे बैट्समैन है, ऑलराउंडर अच्छे खासे और गेंदबाज भी काफ़ी अच्छे हैं। तो इस तरह से ये पहला कॉम्बिनेशन हिट रहा है दोस्तों। इस पर क्लिक, इसको क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरा कॉम्बिनेशन मैं अब आपको दिखा देता हूँ। दूसरा अगर बात करें तो दूसरी टीम में के एल राहुल को ही मैं एज अ कीपर लेने वाला हूँ, बाकी किसी और को मैं कीपिंग भी नहीं लेने वाला हूँ। ऑफकोर्स इसके वजह से मेरे पास बैटिंग के ऑप्शन बढ़ गए दोस्तों। रॉबिन उथप्पा है, अंबाती रायडू है, इविन लुइस को मैंने इस टीम में लिया है, पिछली टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में मैं ज़रूर जाऊंगा। दीपक हुडा को ले रहा हूँ, ऋतुराज गायकवाड़ को भी इस टीम में ले रहा हूँ। तो इस तरह से पाँच बल्लेबाज और एक कीपर, तो इस तरह से छः बल्लेबाज मेरे पास हो चुके हैं। इसके बाद चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो आप ऑफकोर्स यहाँ पे दो ऑलराउंडर है, रविंद्र जडेजा को मैंने ले लिया है, कृणाल पांड्या को भी मैं इस टीम में शामिल करूंगा। मोइन अली की जगह पे मैंने यहाँ पे कृणाल पांड्या को शामिल कर लिया क्योंकि कृणाल पांड्या ऑलरेडी पहली मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं। मोइन अली पहली मैच खेलने वाले, ऐसा नहीं कहूँगा कि ये अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा दबाव रहेगा दोस्तों, पहली मैच हार चुके हैं उनको पता है, तो उन पर काफ़ी उम्मीदें टिकी रहेगी। तो इसी वजह से हो सकता है मोइन अली उस दबाव को झेल ना सके और जल्दी आउट हो जाए या फिर गेंदबाजी भी अच्छी ना हो। तो कृणाल पांड्या ऑलरेडी अपने आप को साबित कर चुके हैं पहली मैच में, तो इसीलिए उनको लिया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो डीजे ब्रावो को ले रहा हूँ, डी चमीरा को ले रहा हूँ और आर बिश्नोई को ले रहा हूँ। तो यहाँ पे गेंदबाजी भी काफ़ी ज़बरदस्त है, मेरे पास काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन है, तो इन तीनों को भी आप लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो कुल मिला के हमारा दूसरा कॉम्बिनेशन भी बन चुका है। ऑफकोर्स फिर से कहूँगा इसे भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सके या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सके। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो ऑफकोर्स के एल राहुल को कैप्टन बनाना ज़रूरी है, कम से कम एक टीम का कैप्टन उनको ज़रूर बनाइएगा, और क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इन पर भरोसा फिर से जताया है, जीरो पर जाने के बावजूद फिर से लोगों ने इन पर काफ़ी ज़्यादा भरोसा जताया है। मैं भी यहाँ पे अगर किसी भी टीम में इनको कप्तान नहीं बनाता हूँ तो ये अगर अच्छा खेल जाते तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है, तो इसीलिए इस टीम का कैप्टन मैंने उनको बनाया और कृणाल पांड्या को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोस्तों पहले ही मैच में इन्होंने अच्छी खासी बल्लेबाजी भी की है और अपने भाई को यानी हार्दिक पांड्या को भी इन्होंने आउट किया था, तो काफ़ी अच्छे मज़ेदार रही इनकी पहली मैच। तो इन पर भी आप एक टीम में कम से कम कैप्टन या वाइस कैप्टन का बना सकते हैं इनको, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। कुल मिला के ये टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है, इसको भी आप ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरा कॉम्बिनेशन मैं आपको आप दिखाने वाला हूँ। तीसरे कॉम्बिनेशन की बात करें तो ऑफकोर्स यहाँ पे मैंने फिर से कीपिंग में चेंज कर लिया है। एम एस धोनी जिन्होंने पहली मैच में काफ़ी ज़बरदस्त हाफ सेंचुरी लगाई थी, इनको हम दूर नहीं रख सकते। जी हाँ दोस्तों, कम से कम एक दो टीमें, छः टीमों में से एक दो टीमों में तो हमें इनको कम से कम लेना होगा। तो यहाँ पे मैंने उनको ले लिया है, एम एस धोनी के साथ जा रहा हूँ इस टीम में। उसके बाद अब मेरे पास इस बार चार ही बल्लेबाज रहने वाले हैं। ऑफकोर्स देख सकते हैं आप, रॉबिन उथप्पा, इविन लुइस, दीपक हुडा और ऋतुराज गायकवाड़ के साथ मैं इस टीम में जा रहा हूँ। अगर बात करें तो यहाँ पे मेरे पास तीन ऑलराउंडर है, ऑफकोर्स रविंद्र जडेजा है, कृणाल पांड्या है, लेकिन अभी तक पिछली दो टीमों में आयुष बदानी को मैंने दूर रखा है टीमों से, लेकिन हम इनको हर टीम से दूर नहीं रख सकते। पहले ही मैच में उन्होंने काफ़ी इम्प्रेसिव बैटिंग की है, काफ़ी लोग इनसे इम्प्रेस हो चुके हैं, तो काफ़ी ज़बरदस्त स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने काफ़ी दबाव में अच्छी खासी बैटिंग की, तो, तो इनको भी लेना ज़रूरी है दोस्तों, तो इनको भी मैं ज़रूर लूँगा। और अगर बात करें गेंदबाजी की तो डीजे ब्रावो है, एडम मिलने को भी हम नहीं रख छोड़ सकते ज़्यादा टीमों में, डी चमीरा को भी इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त है। फिर से कहूँगा इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं।
दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम रहेगी। ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा लगाएंगे तो बेटर रहेगा, आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो ऑफकोर्स इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन फिर से हटके चुना है मैंने। ऋतुराज गायकवाड़ को कैप्टन बनाया था, हाँ पिछले टीम में मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन अब इनको कप्तान भी बनाऊंगा दोस्तों। ओपनिंग के लिए आते हैं और ज़्यादा चांस मिलता है इनको, और इनकी बैटिंग ऐसी है कि ये शुरुआत से ही अपनी इनिंग को बिल्ड करते हैं, जिससे इनका खेलना करीब करीब तय रहता है। तो इसीलिए इनको कैप्टन भी बनाना ज़रूरी है। रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं और बैटिंग में भी अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से रन बना सकते हैं। तो पहली मैच में ज़रूर ये थोड़ा फेल हुए, लेकिन प्लेयर काफ़ी खतरनाक है, हम सबको पता है, और काफ़ी अच्छे फॉर्म में भी है, तो इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। उसके बाद काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तीसरे टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं, और चौथी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। चौथी टीम की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ केएल राहुल के साथ जा रहा हूँ एज अ विकेट कीपर, किसी और को नहीं लूँगा। बैटिंग में भी मैंने यहाँ पे तीन ही ऑप्शन चूज़ किए है। ऑफकोर्स मनीष पांडे है मेरे पास, दीपक हुडा है, ऋतुराज गायकवाड़ को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। अगर बात करें तो यहाँ पे मैं चार ऑलराउंडर्स के साथ जाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, चार ऑलराउंडर, चारों के चारों बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और कुछ ने तो किया भी है, तो इसीलिए इन चारों को लेना ज़रूरी है। एक जगह पे आप इस तरह से कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। रविंद्र जडेजा को लिया है, मोइन अली को लिया है, कृणाल पांड्या को लिया है, आयुष बदोनी को लिया है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर्स मैंने ले लिए। चौथी टीम में मैंने काफ़ी ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन बनाया है दोस्तों। डीजे ब्रावो को ले रहा हूँ, डी चमीरा को ले रहा हूँ, आर बिश्नोई को भी ले रहा हूँ यहाँ पे। तो थोड़ा हटके कॉम्बिनेशन है दोस्तों। इस टीम को मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने की सलाह दूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग जिताने वाली टीम लग रही है, ग्रैंड लीग जिता भी सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो ग्रैंड लीग में पक्का करा सकती है। तो इसीलिए अगर आप ग्रैंड लीग लगा देते हैं, उसके बाद अगर आप चाहें तो स्मॉल लीग लगा सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ही ये टीम बनी है, ऐसा ही सोचिए दोस्तों, क्योंकि काफ़ी खतरनाक टीम बनी है। कुल मिला के कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर देखें तो मैंने इस टीम का कैप्टन रविंद्र जडेजा को बनाया, डीजे ब्रावो को वाइस कैप्टन बनाया। अगर ये दोनों बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं और डीजे ब्रावो तो काफ़ी ज़बरदस्त विकेटें लेते हैं, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट माने जाते हैं, तो इनको कैप्टन, वाइस कैप्टन या कैप्टन दोनों बना सकते हैं। आप उल्टा भी कर सकते हैं, जडेजा की जगह पे उनको कैप्टन भी बना सकते हैं और जडेजा को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी काफ़ी ज़बरदस्त है, जो कि आपको हम हंड्रेड परसेंट पॉइंट अच्छे खासे देने वाले हैं। तो इसी तरह से ये टीम सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए कहूँगा, स्मॉल लीग के लिए नहीं कहूँगा। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और पांचवा कॉम्बिनेशन जो मैंने बनाया वो मैं आप आपको दिखा देने वाला हूँ।
पांचवें कॉम्बिनेशन में और भी हटके मैंने किया है दोस्तों, देख सकते हैं एम एस धोनी को लिया है, क्विंटन डिकॉक को लिया है और के एल राहुल को लिया है, यानी तीन जो कीपर है तीनों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, जिससे हमारी टीम और भी मजबूत लग रही है। अगर बैटिंग की बात करें तो ऑफकोर्स तीन ही बैट्समैन मैं यहाँ पे लूँगा। रॉबिन उथप्पा के साथ जा रहा हूँ, दीपक हुडा के साथ जा रहा हूँ, ऋतुराज गायकवाड़ के साथ जा रहा हूँ, इन तीनों के साथ ही जाने वाला हूँ, इसके अलावा किसी और के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर में फिर से कृणाल पांड्या और रविंद्र जडेजा के साथ ही जा रहा हूँ, बाकी किसी और ऑलराउंडर को मैं नहीं लूँगा। अगर बात करें गेंदबाजी में तो ऑफकोर्स डीजे ब्रावे, डी चमीरा को लिया है और आवेश खान को भी इस टीम में शामिल किया है। तो इस तरह से ये भी कॉम्बिनेशन काफ़ी खतरनाक और ज़बरदस्त लग रहा है दोस्तों। ऑफकोर्स ये भी कॉम्बिनेशन सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए यूज करके वेस्ट मत कीजिएगा। हाँ, अगर फिर से आप कहूँगा एक ग्रैंड लीग लगा देते हैं, उसके बाद आप चाहे जितने स्मॉल लीग लगा लिए लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा दोस्तों, जीतने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है इस टीम के भी। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो दीपक हुडा ने पहली मैच में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था और काफ़ी खतरनाक बैटिंग की थी और साथ ही साथ इनको गेंदबाजी भी मिलती है दोस्तों। पहली मैच में मेरे ख्याल से एक या दो विकेट भी उन्होंने चटकाए थे, तो इसीलिए इनको कैप्टन बनाया। और एम एस धोनी ने भी पहली मैच में काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग की थी, उनकी वजह से उनका एक फाइटिंग टोटल वो खड़ा कर पाई थी सी एस के, इसीलिए इनको मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। और साथ ही साथ कीपिंग में हमें पता है किस तरह से कीपिंग कर सकते हैं, तो इसके भी एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट हमें ये दे सकते हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो एम एस धोनी को कहीं ना कहीं कैप्टन भी बना सकते हैं। कुल मिला के ये टीम काफ़ी ज़बरदस्त बनी है। इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद ही यूज़ कीजिएगा। कुल मिला के इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिरी जो टीम है छठी टीम, वो मैं आपको दिखाऊंगा, जिसमें भी और भी मैंने थोड़ा हटके सोचा है दोस्तों, और, और भी हटके कॉम्बिनेशन यहाँ पे बनाया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मैंने फिर से क्विंटन डिकॉक और के एल राहुल को लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर को मैंने इस टीम में शामिल नहीं किया है। अगर बात करें बैटिंग में मेरे पास चार ऑप्शन है, रॉबिन उथप्पा है, अंबाती रायडू है, दीपक हुडा है, ऋतुराज गायकवाड़ है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन को मैंने ले लिया है जो कि काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं और अच्छा खासा स्ट्राइक रेट भी रख सकते हैं। तो इसीलिए इन चारों को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, इनके अलावा किसी और को लेने का चांस ही नहीं है, क्योंकि मेरे पास मुझे दो ऑलराउंडर चाहिए थे, तो वो है रविंद्र जडेजा और आयुष बदोनी। जी हाँ दोस्तों, आयुष बदोनी को भी मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है और काफ़ी अच्छे लगे थे पहली मैच में, तो इनको लेना ज़रूरी है। अगर बात करें तो गेंदबाजी में मैंने ऑफकोर्स एडम मिलने को लिया है, डी चमीरा को लिया है और आर बिश्नोई को इस टीम में शामिल किया है। तो इस तरह से ये कॉम्बिनेशन भी ज़बरदस्त है दोस्तों। और सबसे सरप्राइजिंग बात तो यह है कि मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन काफ़ी अलग सोचा है दोस्तों। आयुष बदोनी को कैप्टन और रॉबिन उथप्पा को वाइस कैप्टन बनाया है।
पहली मैच में दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा था दोस्तों, दोनों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था और ज़्यादा लोगों ने इन पर भरोसा नहीं जताया है फिर भी कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए। और अगर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन लगा देते हैं और ये फिर से अगर सक्सेस हो जाते हैं, तीस तीस चालीस चालीस भी रन बना देते हैं और कुछ कैचेस भी अगर पकड़ लेते हैं तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं इन दोनों को जैसे, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। इसीलिए थोड़ा हटके कॉम्बिनेशन बनाया और इसे भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए कहूँगा दोस्तों, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे भी वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये टीम आपको फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग जिताने वाली कॉम्बिनेशन लग रहा है, तो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए उसके बाद यूज़ कीजिएगा जब आप एक ग्रैंड लीग लगा देंगे। तो उसके अलावा आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम है। आयुष बदोनी ने पहले टीम में मैच में काफ़ी ज़बरदस्त फिफ्टी बनाई थी और, और डेब्यू में छठे नंबर पर आकर फिफ्टी बनाने वाले पहले आईपीएल के प्लेयर थे, तो इनको कैप्टन कहीं ना कहीं ज़रूरी है बनाना। और वाइस कैप्टन रॉबिन उथप्पा को अभी तक कहीं भी कुछ भी नहीं बनाया था कैप्टन या वाइस कैप्टन, तो उनको भी मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, ग्रैंड लीग एक कम से कम लगाइएगा, उसके बाद चाहे जितनी भी आप स्मॉल लीग इस पर लगा दीजिए। कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है, काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते, क्लोज कर लेते हैं, माफ़ कीजिएगा हर बार मैं एडिट करके दिखाता था। इस बार मैंने छः कॉम्बिनेशन आपको दिखाया है जिसमें काफ़ी ज़्यादा कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ऑप्शन मैंने आपको दिखा दिए। मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा मतलब कुछ हो सकता है। काफ़ी बढ़िया छः की छः टीमें बनी है। I hope आपको भी ये सभी मेरा वीडियो और मेरी सभी टीमें काफ़ी पसंद आई होगी, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे आप तक वीडियो पहुँचते रहे और आप जीतते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो उसके बारे में मैं आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया है और किसको उनकी जगह पे आप ले सकते हैं, इसके बारे में भी बता सकूँ तो बता सकता हूँ, और, और भी कुछ अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।